Suramere majjapammadatthana veramani sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramani sikkhā.
अगर कोई व्यक्ति किसी शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब SC ST के व्यक्ति के साथ कोई अमानवीय या गैर कानूनी हरकत करता है या वारदात करता है तो अब उसका गिरफ्तारी तत्काल तुरंत नहीं होगी। अत्याचार करने वाले या अपराध करने वाले व्यक्ति को अग्रिम जमानत मिल जाएगी। सात दिन तक इस वारदात की जांच होगी, उसके बाद कार्रवाई होगी। सरकारी अधिकारी अगर कोई है तो उसकी गिरफ्तारी से पहले उसके बड़े अधिकारी से परमिशन लेनी होगी। अगर गैर सरकारी कर्मचारी कोई वारदात करता है किसी SC ST के साथ तो उसके लिए एसएसपी से मंजूरी लेनी पड़ेगी। इस तरह का एक आदेश सुप्रीम कोर्ट ने 20 मार्च 2018 को पास किया। इसके पास करते ही तेरहवें दिन 2 अप्रैल को एक छोटा सा संदेश पूरे देश में जाने लगा, 2 अप्रैल भारत बंद। पंजाब, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, गुजरात, हरियाणा, महाराष्ट्र, दिल्ली, चारों तरफ जितने भी SC ST के लोग थे, क्योंकि ये सारा एरिया बहुत ज़्यादा जागृत और जागा हुआ एरिया है, इसके लोगों ने बिना किसी नेता, बिना किसी संगठन, बिना किसी लामबंद या ऑर्गेनाइजेशन के बगैर ही सब लोगों ने ये तय किया कि 2 अप्रैल 2018 यानी तेरहवें दिन हम भारत बंद करेंगे। और ये पूरी दुनिया में एक कमाल की बात रही कि लोग इतने ज़्यादा जागृत और इतने ज़्यादा समझदार हैं कि वो सारे के सारे ही अपने सारे मतभेद छोड़कर सड़कों पर आ गए 2 अप्रैल 2018 को। इसको देख के बहुत सारे लोगों के हाथ पैर फूल गए। कई लोगों ने उनके ऊपर गोलियां भी चलाई, जिसमें लगभग 14 लोग मारे गए, 9 एमपी में, 3 यूपी में और 2 राजस्थान में। कुछ लोगों ने कुछ लोगों को भड़काया, उकसाया और ज़बरदस्ती एक शांत आंदोलन को अशांत आंदोलन करने में बदलने में पूरी कोशिश की। लगभग 132 के करीब सरकारी आंकड़े के हिसाब से लोग गिरफ्तार हुए और सैकड़ों की संख्या में इंजर्ड हुए, घायल हुए। पूरा आंकड़ा लगभग आज तक भी नहीं आ पाया है।
20 मार्च को जो सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेश पारित किया था, सरकार ने उसे निवेदन किया कि इसको आप दोबारा से सुनें, मगर 3 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दे देने से मना कर दिया और आगे का टाइम कुछ दिन का दिया। बात आई गई हो गई, कोई पैरवी करने वाला था नहीं। मजबूरन फिर जितने भी लोग थे SC/ST के, उन्होंने 9 अगस्त 2018 की भारत बंद की कॉल दी। इस कॉल को देखते हुए, क्योंकि पहला वाला जो भारत बंद है वो पूरे भारत बंद में अब तक का सबसे सफल आंदोलन रहा। 3 अगस्त को 2018 को अमेंडमेंट बिल लोकसभा में इंट्रोड्यूस हुआ, 6 अगस्त को लोकसभा में पास हुआ और 9 अगस्त को राज्यसभा में पास होकर फिर वैसा का वैसा ही SC/ST act POAC amended 1989 बन गया। आज के समय भी जो केस उस समय दर्ज किए गए, जिन लोगों ने प्रोटेस्ट किया था, वो केस अभी तक भी वापस नहीं हुए हैं, क्योंकि लोग तो सारे इकट्ठे हैं, मगर जो नेता बनते हैं अपने आप को, जो इनसे चंदा का धंधा करते हैं, चंदा लेते हैं, अपनी सभाओं में बुलाते हैं, इनको ख्वाब दिखाते हैं और खुद को ख्वाब में जीते हैं, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, मंत्री, संतरी बनने के ख्वाब में, और सभी अलग-अलग रह रहते हैं। लोग सारे इकट्ठे हैं मगर नेता सारे बिखरे हुए हैं। इस कारण से वो जो लड़के, वो जो लोग थे जिन्होंने आंदोलन किया, वो आज भी कोर्टों में धक्के खा रहे हैं। ये बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक बात है कि जिसका समाज इकट्ठा हो, जिसके समाज के सारे लोग अपने आप को प्रूव कर चुके हों, सत्यापित कर चुके हों, सब सड़कों पे आ गए हों, सबने बता दिया हो कि हम कितने जागृत हैं और हम कितने इकट्ठे हैं, उसके नेता आज भी बिल्कुल बेवकूफ़ वाली स्थिति में, मूर्ख वाली स्थिति में अलग-अलग पड़े हुए हैं और दुनिया को ये बता रहे हैं कि हमसे ज़्यादा निकम्मा और हमसे ज़्यादा घटिया कोई व्यक्ति, कोई नेता इस समाज का नहीं है। समाज इकट्ठा है और नेता अलग-अलग हैं, ये अपने आप में दुनिया का पहला ऐसा संगठन है जो अपने नेता से कह रहा है आप इकट्ठे हो जाइए, हम तो पहले से ही इकट्ठे हैं।
जो चौदह लोग मरे हैं उनको पूरा भारत दो अप्रैल को नमन करता है, नमस्कार करता है, कृतज्ञता उनके लिए प्रकट करता है, क्योंकि वो जो शहीद हुए हैं, जो विश्व शहीद दिवस है, उस पे वो मारे गए उन लोगों के द्वारा जो लोग अत्याचार करते हैं। इस बात पे बहुत बहस चली कि S C S T act को हटाना चाहिए या नहीं चाहिए। सारी बात इस बात पर आके रुकी, एक्ट खराब नहीं है, चाहे कितना भी कठिन हो, चाहे कितना भी क्रूर हो या कितना भी सख्त हो। आप क्राइम करते ही क्यों हो? आपके मन में अपराध करने की बात आती ही क्यों है? क्या आपने ऐसा मंसूबा बनाया हुआ है कि S C S T act को हम कमज़ोर करेंगे और फिर हम अत्याचार करेंगे? जब आप अत्याचार करोगे ही नहीं तो S C S T act तो अपने आप ही ख़त्म हो जाएगा। इस S C S T P O A C act nineteen eighty nine में कुछ भी नहीं है अगर आप अपराध करने का मन में लेके आओगे ही नहीं। और अगर आप अपराध करने का मन में लेके आते हैं, अपराध करने का सोचते हैं, तो फिर इससे भी ज़्यादा सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, इससे भी ज़्यादा सख्त एक्ट बनना चाहिए कि आप अपराध के बारे में सोचें भी ना, क्योंकि कोई भी एक्ट कितना भी सख्त हो वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता अगर आप उसके दायरे में नहीं आते, अगर आप कोई अपराध नहीं करते हैं। ये ठीक ऐसे है कि जैसे अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप गाड़ी आराम से चलाइए, आपको कोई नहीं रोक रोकेगा। मगर जब आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है ही नहीं तो आप गाड़ी आराम से चलाइए या तेज़ चलाइए या धीरे चलाइए, कोई ना कोई आपको पकड़ ही लेगा। इसलिए भारत के लोगों की सुरक्षा के लिए और भारत में शांति बनाने के लिए एक्ट बनाए जाते हैं। एक्ट ख़राब नहीं होते, लोग ख़राब होते हैं। कोई भी एक्ट ये नहीं कहता कि आप अपराध करें, ये अपराध को रोकने के लिए एक्ट बनते हैं। आप अपना मन साफ कीजिए, एक्ट अपने आप साफ हो जाएगा, इसकी आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, ये कहीं अप्लाई ही नहीं होगा। मगर यदि आप अपने मन में बैर रखेंगे, अपने मन में कपट रखेंगे, आप S C S T act जो लोग हैं उनके प्रति आप द्वेष रखेंगे, खराब भावना रखेंगे, तो फिर ऐसे एक्ट और भी आएंगे और मजबूती के साथ आएंगे। धन्यवाद।
शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Dhammam sharanam gacchami.
Sangham sharanam gacchami.
Sangham sharanam gacchami.
Dutiyampi Buddham sharanam gacchami.
Dutiyampi Buddham sharanam gacchami.
Dutiyampi dhammam sharanam gacchami.